हेलो एंड वेल्कम आप सभी का स्वागत है हमारे यूचूब चैनल पर और आज हम लेकर आए हैं एक नया टॉपिक जो की हिंदी भासा से संबंधित होगा कर्थात हिंदी का उद्भाव हिंदी भासा का उद्भाव और उसका विकास तो सुरू करते हैं आज के टॉपिक को त तो आज का टॉपिक होगा हमारा हिंदी भासा का उद्भाव और विकास तुक इसी टॉपिक को लेकर आज हम पर चर्चा करने वाले हैं और ये हिंदी भासा का सुझ सबसे बेसिक टॉपिक है सुरुवाती टॉपिक और यहां से जो है लगातार प्रश्णे बनते हैं तो पूरी दुनिया में जो भासाएं कम से कम पूरी दुनिया में अगर हम बात करें तो संपूर्ण विश्व में संपूर्ण विश्व में लगभग 3,000 भासें बोली जाते हैं और इन 3000 भासाओं को 13 भासा परिवारों में बाटा गया है संपोर्ण विश्व की जितनी भासाएं है उन सब भासाओं को 13 भासा परिवारों में बाटा गया है और इन 13 भासा परिवारों में से 4 भासा परिवार जो हैं भारत में बोली जाते हैं 4 भासा परिवार की भासाएं भारत में बोली जाते हैं देखते हैं सबसे बड़ी बड़ा भासा परिवार जो भारत में बोला जाता है वो है भारोपिय भासा परिवार भारोपिय भासा परिवार ठीक है दूसरे नमबर पर आता है द्रविड भासा परिवार ये दूसरे नमबर पर आता है तीसरे नमबर पर आता है आपका आस्टिक भासा परिवार और चौथे नमबर पर आता है आपका इनी तिब्वती भासा परिवार तो यह चार भासा परिवार हैं जो भारत में बोले जाते हैं चार भासा परिवारों की जो भासाएं हैं वो भारत में बोली जाते हैं तो अगर हम इनकी संख्या की बात करें तो सबसे अधिक जो मात्रा में बोले जाते हैं वो लगबग 73 परसेंट जो है भारोपी भासा परिवार की भासाएं भारत में बोली जाते हैं उसके बाद अगर हम बात करते हैं अगले यानि की द्रबिट भासा परिवार की तो 25 प्रतिशत जो है द्रबिट भासा परिवार की भासा है बोले जाते हैं इसके बाद अगर हम आस्टिक भासा परिवार की बात करते हैं तो 1.3% जो है ये बोले जाते हैं और अगर चीनी हिंदी जो है आपके आती है भारुपी भहासा परिवार हिंदी किस भासा परिवार की भासा है हिंदी का है उससे संब्सान harvest क्या है तो इसका एक क्रम बनता है जैसे सब हम बात करते हैं भारोपी की उपसाखा की एक भासा है तो यहां से हिंदी चलना शुरू करती है और हम यहां पर पहुंच पहुंचे अब हम बात करते हैं कि भरतिय आर्य भासा तो भरतिय आर्य भासाओं को अध्यन की द्रिश्टी से तीन भागों में बाढ़ दिया गया है ठीक है भरतिय आर्य भासाओं को भरतिय आर्य भासा को तीन भागों में बाढ़ दिया गया है पहला होगा प्राचीन भारती आर्य भासा दूसरा होगा मध्यकालीन भारती आर्य भासा और तीसरा हो जाएगा आधुनिक भारती आर्य भासा ठीक है तीन हिस्ते हमने कर दिये यह तीन भाग है यानि कि भरती आर्यभासा को हमने तीन भागों में बांड दिया है और वो तीन भाग है प्राचीन भरती आर्यभासा, मध्यकालीन भरती आर्यभासा और आधुनिक भरती आर्यभासा तो प्राचीन भारती आरिवाजा के अंदर आता है वैदिक संस्कृत और दूसरा आता है लौकिक संस्कृत ठीक है मध्यकालीन भारती आरिवाजा के दिन आता है पाली, प्राकरत और अपभरंस ठीक है जाता है। अब कि अधुनिक आरीय भासा ही है। आधुनिक भारती बासाओं को दो आ हिस्चों में बढटा जाता है। एक पहला हिस्च्छ ία होता है हिंदी वर्वी की और दूसरा होता है आपका हिंदी तर वर्वी की हिंदी तर वर्वी ठीक है? यह दो वर्व होगे इसमें हिंदी वाले यानकी जिसमें जो हिंदी से रिलेटर जो भासा हैं वो इसमा जाएंगी और दूसरा जो है जो हिंदी से इतहर है जो वह नहीं है वो इस तरह आ जाएंगी तो हम इनकी चर्शा करने वाले हैं अब यानि कि आध़ोनीक आय भासाओं में हिंदी और हिंदी तरवरंग securities नहीं है कि के हैं Thailand पूरवी हंदी बिहारी हंदी इसके अलावा पहाड़ी और राजस्थानी ठीक तो ये पांच हिंदी की उपभासाएं हैं जो हिंदी वर्ग में आ जाती हैं एक जो तीन चार पांच और बागी हिंदी तर वर्ग में जैसे हम बात करते हैं गुजराती इसके अलावा पंजाबी सिंधी इसके अलावा अगर हम बात करें तो बांगला उडिया इसके अत्रिकते अगर असमिया आधी तमाम सारी भासाएं इस वर्ग में आ जाती हैं तो अगला जो हमारा अगला बिंदु है वो ये है कि हिंदी का विकास हिंदी का विकास कहा से हुआ या कैसे हुआ उसकी बात करते हैं तो हिंदी के विकास करम को जानते हैं हिंदी के विकास करम की बात करें तो हिंदी के विकास करम में सबसे पहले आता है संस्कृत आली नंबर दो प्राकरत प्राकरत के बाद अपभ्रंस अपभ्रंस के बाद अवहट के बाद आता है हिंदी तो ये हिंदी का विधास्क्रम है ये जो निकली है वो कहां से संस्क्रत कि से अब हम बात करते हैं कि आधुनिक भारती अर्य भासाउं का विखास कि काऊ से हुआ है दूसरा जो हमारा प्रश्ण है कि आधुनिक भारती आर्य भासाएं का विकास जो हुआ है वो हुआ है कहां से अपभ्रंस से कहां से हुआ है अपभ्रंस से आधुनिक आर्य भासाओं का विकास हुआ है तो अब हम जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं अपभ्रंसों पर गया कि कितने अपभ्रंसे हैं जिन से भारती आर्य भासाओं का विकास हुआ है ठीक तो भारती आर्य भासाओं में वो भासे हैं जिनको हम अभी बात की थी हिंदी और हिंदी तरवर्ग में वो सभी इस स्रेणी मार जाती है तो उनका विकास कहां से होता है अपभरंस से होता है ठीक हो गया आधुनिक भारतिया वहासाओं का विकास होता है किससे अपभरंस से से अपभरंसों की बात की है अपभरंसों की संख्या की बात करें तो अपभरंसों की संख्या की बात करें तो अपभरंसों की संख्या की इनके हमने बात करना है सबसे पहला हम लिखते हैं सौर सेनी सोर सेनी अपभणस दूसरा उसके बाद अर्दमागदी अर्दमागदी तीसरा है मागदी अपभणस चौह था खस और पाँचवा है ब्राचड उसके बाद आता है महरास्टी यह आपके च्छै अपभणस है ठीक है? एक, दो, तीन, चार, पांट, छे यनकी छे अपबरंस हैं जिनसे आधुनिक भारतिय आर्य भासाओं का विकास हुआ है तो हमने बात की इन छे अपबरंसों की जिनसे जो हैं आधुनिक भारतिय आर्य भासाओं का विकास हुआ है सौरसैनी, अर्दमागदी मागदी, खस, ब्राचड और महारास्टी तो ये छे अपबरंसे हैं जिनसे जो है आधुनिक भारती आर्य भासाएं विक्सित हुई है आधुनिक भारती ये आर्य भासाएं ठीक है? आधुनिक भारती आर्य भासाएं तो बात करते हैं सौरसेनी सौरसनी से निकली है क्यों सी आपकी पस्मी हिंदी इसके अलावा राजस्थानी तीसरी निकली है यहां से बुजराती यह सब आधनी भारते आरे बहसाएं हैं वो निकली है कहां से सौरसनी से उसके बाद बात करते हैं अर्दमागदी से तो अर्दमागदी से जो बहसाएं न पूर्वी हिंदी अब मागदी की बात करें तो मागदी से निकली है बिहारी हिंदी, बिहारी, उडिया, बांगला, असमिया, ये वास है निकली है इससे, इसके बाद है खस, खस से निकली है पहाडी, इसके अलावा ब्रांचड से बात करें तो ब्रांचड से निकली है सिंधी और पंजावी और हम बात करते हैं महरास्टी से निकली है मराथी तो ये वो भासाएं हैं जो की सौरसें यानि की अपब्रहंसों से निकली हैं और आधनिक आरिय भासाएं ठीक अब हम बात करने वाले हैен कि इन आधुनिक आर्यहे भासाओं में हिंदी से एलेटेट कौन पोल जी में हिंदी सिहले नहीं है आपकी दिखेंट आपकी राजस्थानी हो गई तीसरी आपकी पूर्वी हिंदी हो गई ठीक है चौथी आपकी बिहारी हिंदी हो गई ठीक है बिहारी हिंदी पांच में हो गई आपकी पहाड़ी ही तो ये हिंदी वर्ग में आती है जो पांच जो हैं जिसको हमने बोला था हिंदी वर्गे तो ये हिंदी वर्ग में बांकी जो अन्य भाजाएं हैं वो आ जा करने वाले हैं तो हमने बागी सब मिटा दिये हैं और एक राजिस्थानी रहा है राजिस्थानी को भी हम अलग से लिग देंगे छीग हो गिया तो अब हम देखते हैं कि यह जो पांच है यहां लिग देते हैं तो अब यहां से जो है इन आज हिंदी की उपभासाओं से हमारी 17 हिंदी की बोलिया निकलेंगी, ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो पस्चमी हिंदी से, पस्चमी हिंदी की बोलियां कौन कौन सी हो सबती हैं, पस्चमी हिंदी की बोलियों के अगर बात करें तो उसमें आता है ब्रज, ठीक तो ये 5 बॉलियां जो हैं, कहां से निकलती हैं? पस्वी हिंदी से निकलती हैं। तो यह निकलते हैं आपके कहां से पूर्वी हिंदी से तीन बोलीया निकलते है इसके बाद हम बात करते हैं बिहारी हिंदी से निकलती है आपके मेथली भोजपूरी जोजपूरी और मगही खीक हो गया तो मगही, मै Hilfe Li और घोचपुरी ये निकलते हैं बिहारी हिंदी से और इसके बाद बात करते हैं पहारी हिंदी से तो गड़वाली और कुमाउणी शीक है गड़वाली और कुमाउणी दो यहाँ से निकलते हैं अब हमारे पास बसता है एक राजस्थानी राजस्थानी हिंदी से चार राजस्थानी भासाई निकलती हैं जिसमें हम पहला बात करते हैं जाईपूरी जाईपूरी दूसरी हम बात करते हैं मेवाती तीसरी हम मारवाडी और चौथी है मालवी ठीक है तो ये चार जो निकलती है वो निकलती है कहां से राजिस्थानी हिंदी से तो इस प्रकार से ये जो है हिंदी की सत्रा बोलिया हो गई ठीक क्या होगे हिंदी की सत्रा बोलिया हो गई आप इनको गिन सकते हैं जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारब, बारा 13, 14, 15, 16, 17 तो ये सत्रा क्या हैं? हिंदी की बोलिया हैं और ये पांच हिंदी की उपभासाएं हो गई अब इनमे से कुछ, जैसे बिसली बार एक प्रस्न पूछा था कि कौरवी, यानकी खड़ी बोली को जो है, कौरवी नाम किसमे दिया तो ये इसका जो नाम है, वो दिया गया है राहूल, सांकरत्याइन के द्वारा ठीक है? राहूल, सांकरत्याइन ने इसको जो है सांकरत्याइन ने जो खड़ी बोली को कौरवी या खड़ी बोली नाम दिया है इसके अलावा इनके कुछ substitute नाम भी होते हैं यांकी दूसरे नाम जैसे की हरियाणिमी को बोला जाता है बांगरू ठीक है हरियानमी का नाम बोला जाता है बांगरू बांगरू कौनसे भासा बोली है वो बोलते है हरियानमी को बांगरू कहा जाता है इसके अलावा अगर हम बात करें तो अवधी को बेसवाडी कहते है अवधी जो भासा है उसे बेसवाडी भी कहा जाता है और इसके अलावा हमारे पास एक मैथली है, मैथली, मैथली को जो है तिरहुतिया के नाम से भी जाना जाता है, मैथली को तिरहुतिया कहा जाता है तो तमाम सारी ये जो भासाएं हैं ये इनकी कुछ अन्य नाम भी है जैसे जैपुरी को कहते हैं दुन्डाडी भी बोला जाता है दुन्डाडी जैपुरी को बोलते हैं ठीक है ये इसका दूसरा नाम है दुन्डाडी और अन्य भासाओं में भी कुछ इसी तरह के नाम रहते जो कि ये आपका भासा का विभाजन यानि कि बोलियां उपको भासाएं और अपभरंस तो कभी-कभी इसमें एक बड़ा प्रशना आता है जैसे आपसे पूछ दिया जाएगा कि खड़ी बोली किस अपभरंस से निकली है तो आपको सीदे-सीदे प्रसन बाइपास हो जाता है कि खड़ी बोली बोले तो शौर से निया आपसे पूछ दिया जाता है कि मैथली किस अपभरंस से प्रभावित है या मैथली तो यहां से आप देखिए मगही मैथली ठीक है तो यह इसकी मगही निकली है किस से मगही से निकला है बिहारी हिंदी और बिहारी हिंदी से निकल प्रच्वाट